कक्षा सप्तमी विषय विज्ञान में हम मृदा वाला जो पाठ था वो पूरा हो गया था, उसके आज अभ्यास प्रश्न करेंगे। पहले जो दो प्रश्न हैं उसमें अपन को सही उत्तर का चयन करना है। सेल कणों के अतिरिक्त मृदा में होते हैं, तो इसमें ग वाला जो उत्तर है वह सही है। खनिज, जैव पदार्थ, वायु और जल। जल धारण क्षमता सबसे अधिक होती है। जो मृदाएँ दे रखी है उसमें सबसे ज़्यादा जो जल धारण क्षमता जो होती है वह मृण्मयी मृदा में सबसे अधिक होती है। प्रश्न क्रमांक जो तीन है इसमें ए और बी कॉलम दे रखे हैं, उसके अंदर अपन को सही चिन्ह का है जो मिलान करना है। जैसे जीवों को आवास देने वाली सभी प्रकार की मृदा जो होती है वह जीवों को आवास देती है। मृदा की ऊपरी जो परत होती है वह गहरे रंग की होती है। बलुई मृदा बड़े कण वाली होती है और मृदा की मध्य परत मृष की कमी, मनुष्य की कम मात्रा होती है उसमें, और मृण्मयी मृदा में सघन छोटे कण होते हैं। समझाइए कि मृदा कैसे बनती है। तो पवन, जल और जलवायु की क्रिया से चट्टानों के टूटने पर मृदा का निर्माण होता है। इस प्रक्रम, यह प्रक्रम अपक्षय कहलाता है। प्रश्न क्रमांक पाँच, मृण्मयी मृदा किस प्रकार फसलों के लिए उपयोगी है? तो मृण्मयी मृदा में अधिक जल धारण धारण करने की क्षमता होती है, इसलिए ये मृदा उन फसलों के लिए उपयोगी होती है जिनको अधिक पानी की आवश्यकता होती है, जैसे गुलाब है, चुकंदर है। ये मृण्मयी मृदा और बलुई मृदा के बीच में अंतर बताना है। तो मृण्मयी मृदा जो होती है, इस मृदा में अंतःस्रावण दर कम होती है।
क्योंकि ये जल धारण क्षमता इसमें अधिक होती है। दूसरा बिंदु, इस मृदा में बारीक कणों का अनुपात अधिक होता है। बलुई मृदा, इस मृदा की अंतरस्रावण दर अधिक होती है, जल धारण क्षमता कम होती है। इस मृदा में कण जो होते हैं वह मृण्मयी मृदा की अपेक्षा में बड़े होते हैं। प्रश्न क्रमांक सात, मृदा की अनुपास अनुप्रस्थ काट का चित्र बनाइए और विभिन्न परतों को नामांकित कीजिए। तो ये जो चित्र दे रखा है मृदा परिच्छेदिका का है, इसमें ए बी और तीन, ये ए बी और सी ये तीन स्थितियाँ होती है संस्तर स्थिति, और नीचे जो है वह आधार शैल होती है। प्रश्न क्रमांक आठ, रजिया ने खेत में अंतर स्त्रावण की दर से संबंधित एक प्रयोग किया। उसने देखा कि उसके द्वारा लिए गए मृदा के नमूने में से 200 ml जल को स्त्रावण दर कर, करने में 40 मिनट लगे। अंतर स्त्रावण दर परिकल्पना कीजिए। यानी जल की मात्रा दे रखी है और समय दे रखा है, तो अपने जल की मात्रा को लिख दिया 200 ml और समय जो है वह 40 मिनट। तो अंतर स्त्रावण दर का जो सूत्र होता है वह जल की मात्रा बटे लगा समय। तो जल की मात्रा कितना है 200 बटा समय कितना है 40, 200 के अंदर 40 का भाग दे दिया, कितना आ गया 5। तो अंतर स्त्रावण दर कितनी हो गई 5 एम एल प्रति मिनट। समझाइए कि मृदा प्रदूषण और मृदा अपरदन को किस प्रकार रोका जा सकता है। तो मृदा प्रदूषण एवं मृदा अपरदन को कम करने के लिए वृक्षों की कटाई और वनोन्मूलन को रोका जाना चाहिए और हरित क्षेत्रों को बढ़ाने के लिए प्रयास करने चाहिए। कहने का मतलब वनों की कटाई को रोकना है, अधिक वृक्षारोपण करना है, जिससे मृदा अपरदन है जो उसको अपन रोक सकते हैं। इस प्रकार से ये नौ प्रश्न जो थे उनके अपन को अभ्यास पुस्तिका के अंदर उत्तर लिखने हैं। धन्यवाद।